हेलो स्टूडेंट्स अपना गुर्कुल यूटूब चैनल पर एक बार फिर से आपका स्वागत है डियर स्टूडेंट्स मेरा नाम है लोकेंदर सिंग राजावत और आज हम पढ़ने वाले हैं हमारे क्लास सेवन तेकलव विबेच का लेक्चर नमबर सेवन लेक्चर नमबर सेवन में आगे बढ़ने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आप लोगों ने सुरू के 6 लेक्चर को नहीं देखा है तो पहले उन लेक्चर को जाके देखिए तभी आप लोगों को ये लेक्चर समझ में आएगा especially इससे पहले के दो लेक्चर्स को आप जरू देख लीजिए और जिसके अंदर हमने addition of fractions and subtraction of action वाले topic को cover किया है इस वाले lecture के अंदर हम लोग क्या करने वाले हैं addition और subtraction के उपर कुछ problems है किस type की problems पूछी जा सकती है वो हम discuss करने वाले हैं इसके साथ ही कुछ word problems भी हम करेंगे जिसमें questions को क्या होगा word format में लिखा हुआ होगा उसको हमें पहले समझना पड़ेगा और उसके बाद में हमें क्या करना पड़ेगा उसकी equations बगेरा बनाके उसको आगे solve करना पड़ेगा तो चलिए सुरू करते तो हमारा जो आज का lecture है वो है problems based on addition and subtraction of fractions addition और subtraction कैसे किया जाता है यह हम और रड़ी सीख चुके हैं अब हमारे को देखो यहां पर मैंने आप लोगों के लिए 6 questions लिखे हैं इन 6 questions को हम solve करके देखते हैं कि इनको कैसे करेंगे तो यहां आप लोग notice कर पारे होंगे देखो इस वाले question में addition भी आगया और subtraction भी आगया मतलब दोनों एक साथ आगये हैं तो हमें क्या करना होगा जैसे हम लोग addition और subtraction नोर्मली करते थे वैसे हम start करेंगे सबसे पहले क्या करते थे हम लोग सभी denominators का LCM लेना होता है तो यहां पर देखो 3, 6 और 9 इनका जब LCM लोगे तो वो LCM निकल के आएगा 18 तो यहां पर हमने सबसे पहले क्या लिया LCM ले लिया addition और subtraction में भी हम क्या करते थे starting इसी तरीके से करते थे बस यहां extra क्या हुआ है addition और subtraction दोनों एक साथ आ चुके है तो इसे हमें कोई मतलब नहीं है हम लोग जैसे starting करते हैं वैसे हम लोग करना start करते है आगे-ागे चीज़े अपने आप समझ में आती रहेगी तो देखो अब क्या करते हैं यह जो LCM है इसको हमें denominator से divide करना होता है denominator कितना है यहां 3 है याणी 18 को 3 से divide करो कितने टाइम होगा 368 याणी 6 time divide हो गया और जो भी result आया याणी 6 आया उसको numerator से क्या करना होता है multiply करना होता है तो जो 6 आया उसको 2 से multiply करोगे तो 12 आयेगा इस 12 को हमें कहां लिखना है, यहां लिखना है, I hope आप लोगों को यह चीज अच्छे से समझ में आ गई होगी, यही process हमें क्या करना है, सभी denominators के साथ apply करनी है, तो अब यहां बीच में plus है, तो यहां क्या आ जाएगा, plus आ जाएगा, फिर 18 में 6 से divide करोगे, कितने time होगा, 3 time divide होगा, फिर 3 को 5 से multiply करोगे, तो कितना आएगा, 15 आएगा, अब बीच में minus है, तो यहां क्या आ जाएगा, minus आ जाएगा, फिर 18 में 9 से divide करोगे, तो 2 time होगा, फिर 2 को 1 से multiply करोगे, तो 2 आएगा, I hope आप लोगों को यहां तक अच्छे से समझ में आ गई होगी, फिर आप 1 हो, तो हम लोग क्या करते है, इस rule के through, उस question को क्या करने की, solve करने की, कोशिस करते है, इसमें क्या होगा, सबसे पहले हमारे को, चलो V को अभी के लिए छोड़ दो, मैं काम करूंगा, आप लोगों के लिए अलग से एक lecture बना दूंगा, इसी सीरीज में, जिसके अंदर क्य B का मतलब होता है, bracket, तो यहां पर तीन तरीके के bracket होते है, उसके बाद में D का मतलब होता है, divide, M का मतलब होता है, multiplication, addition, और S यानि subtraction, I hope आप लोगों को चीज समझ में आ गई होगी, तो इसमें क्या होता है, priority जो किसकी रखनी है, वो यहां से इधर चलेंगे हम लोग, तो स एक सी जोर ध्यान रखना, addition और subtraction में से आप लोग किसी को भी पहले कर सकते हो, उससे कोई भी फरक नहीं पड़ता, तो देखो, 12 और 15 है, इन दोरों को 8 करोगे तो कितना आएगा, 27, minus 2, divide by 18, जब इसको subtract करोगे तो कितना आएगा, 25, divide by 18, I hope आप लोगों को यहां तक समझ में आगया होगा, अब आप चाहो तो इसको mixed में भी convert कर सकते हो, तो mixed में कैसे convert करोगे, 25 में क्या करना है, 18 से divide करोगे, one time divide होगा, minus करोगे 7 आएगा, अब आगे फर्दर हम इसको क्या नहीं कर सकते, solve नहीं कर सकते, तो जो भी question आया है, उसको तो हमें यहां लिखना है, ज जो भी diviser था, जिससे हमने divide किया था, वो नीचे आजाएगा, तो हमारा final answer क्या आगया, one and seven by 18, I hope आप लोगों को यह अच्छे से समझ बे, आगया होगा, अब मैं यहां पर आप लोगों को यह पाचो questions भी खुद सोल करके बता रहा हूँ, तो अगर आप लोगों को यहां पर कोई problem आई है, तो कोसिस करना कि इसमें समझने की कोसिस करो, यहां क्या हुआ, तो देखो, एक बार एक काम करते हैं, इसको reject कर लेते हैं, कि कुछ गलती नहीं होनी चाहिए, 18 LCM आया, 18 के अंदर हमने 3 से क्या किया, divide किया, 6 टाइम होगा, 6 को 2 से multiply किया, 12 आएगा, फिर 25 आएगा, नीचे 18 चली रहा है, और जब इसको mixed में convert कर दो के तो कितना आजाएगा, 1 and 7 by 18, यह हमारा क्या हो गया, फाइनल रिजल्ट हो गया, यह हमारा answer हो गया, I hope आप लोगों को यह चीज अच्छे से explain हो गई होगी, अब यहां देखो, इसको क्या करें, तो पहले बा तो देखो, यह 8 upon 1 तो ऐसे कैसे चलेगा, बीच में minus है, तो इसको convert कैसे करते हैं, इसको इसमें multiply करो, 2 4 जा 8, उसमें इसको क्या करना है, इसको multiply करना है, इसको 8 करना है, 2 4 जा 8 और 1 कितना होगा, 9 होगा, तो यह कितना होगा, 9 और नीचे denominator में 2 था तो वो 2 आ जाएगा, फिर बीच में minus है, तो minor, 4 तो जा 8, 8 प्लस 1 कितना होगा, 9, तो यह भी कितना होगा, 9 upon 4, I hope आप लोगों को एची समझ में आ गई होगी, अब अगली step में हमें क्या लेना होता है, LCM लेना होता है, 1, 2 और 4, जब इन तीनों का आप LCM लोगे, तो वो क्या आएगा, 4 निकल 4 में 2 से डिवाइट करोगे, तो 2 टाइम होगा, इस 2 को 9 से मल्टिप्लाइ करोगे, तो कितना होगा, 18 आएगा, बीच में minus है, तो minus है, फिर इस 4 में 4 से डिवाइट करोगे, वन टाइम होगा, 1 को उपर numerator, यह नि 9 से मल्टिप्लाइ करोगे, तो कितना होगा, 9 आएगा, अ 14 में से जब क्या करोगे 9 माइनस करोगे तो 5 बचेगा और डिवाइड बाइ 4 अब इसको आप वापस से किसमें कनवर्ट कर सकते हैं में क्योंकि इंप्रोपर में तो 4 से डिवाइड करो 5 को 1 ताइम डिवाइड होगा रिमेंडर 1 बच जाएगा वो उपर आजाएगा और जिससे डिवाइड किया वो नीचे आजाएगा आप लोगों को यह भी समझ में आगया होगा ऐसे ही आगे के तीनों क्यों से इनको भी हम सोल करके देखते हैं तो देखो सबसे पहले इसके नीचे 1 लगा लेते हैं फिर आगे क्या करेंगे यह मिक्स्ट में गिवन है इनको इंप्रोपर में कनवर्ट कर लेते हैं तो यह तो 2 अपोन 1 ऐसे कैसे आएगा बीच में प्लस है तो प्लस 10 5 जा 50 50 और 7 कितना हो जाएगा 57 और नीचे डिनोमिनेटर में 10 चलेगा बीच में माइनस हो तो माइनस आ जाएगा 15 थरीजा 45 45 में जब हम लोग क्या करेंगे 14 8 करेंगे तो आएगा 59 डिवाइड बाइ 15 उसके बाद में LCM लेना है तो जब आप 1 10 और 15 का LCM लेके देखोग तो आप लोग कोमेंट करके बता सकते हो मैं उसके लिए आप लोगों के लिए एक अलग से लेक्टर बना दूंगा तो देखिए 30 के अंदर 1 से डिवाइड करेंगे 30 टाइम होगा क्योंकि 1 की टेबल जब 30 टाइम से बोलेंगे हम लोग तब जाके हमारे को 30 मिलेगा फिर 30 क को say multiplai करेंगे तो क्या होगा 60 राएगा बीच में plus है तो प्लस आजाएगा सरी को 10 से बीट करेंगे तो 3 2 को क्या करना है 59 से multiply करना है तो पहले 50 को 2 से multiply करोगे 100 आएगा और उसके बाद में 9 को 2 से multiply करोगे 18 आएगा तो यह कितना आए जाएगा 118 I hope आप लोगों को यह चीज समझ में आ गई होगी फिर इन दोनों को पहले 8 कर लो फिर उसमें से इसको सब्सक्राइब कर दो तो देखो इन दोनों को 8 करते है 171 और डिवाइड बाइ 60 मतलब प्लस 60 1 आएगा यहां 3 आएगा यहां 2 आएगा और इसमें सब क्या करना है 118 को माइनस करना है तो देखो क्या बनेगा यहां से एक बोरो करेंगे तो 11 होगा 11-8 करेंगे तो कितना आएगा 3 आएगा यहां 2 बच गया 2-1 कितना होगा 1 होगा यहां 2 बचा होगा 2-1 कितना होगा 1 होगा I hope आप लोगों कोई चीज समझ में आ गई होगी आप लोग चाहो तो पहले इसको सब्टेक कर दो फिर उसमें क्या कर दो 60 एड कर दो मैं आप लोगों को करके बता देता हूँ उससे भी यही रिजल्ट आएगा 171 इसमें से 118 माइनस करना 11-8 करोगे तो कितना आएगा 3 आएगा यहां पे 6 बच क्या 6-1 करोगे तो 5 आएगा और यहां पे 1-1 0 आएगा फिर जब 60 में क्या करोगे 53 एड करोगे तो यह तो 0 और 3 क्या हो गया 3 हो गया 6 और 5 कितना हो गया 11 हो गया तो आप लोगों कोई चीज समझ में आगई होगी तो उपर हमारे पास जो numerator बना है वो कितना बना है 113 और डिवाइट बाइट 30 अब इसको आगे क्या कर सकते हैं Next में convert कर सकते हैं क्योंकि इंप्रोपर में है तो जब इसको divide करोगे तो कितने time divide होगा देखो 3 time में 90 होगा 4 time में 120 हो जएगा जो कि ज़ादा होगे तो हम बोलेगे 3 time divide होगा बागी remaining कितना बच गया हमारे पास 23 बच गया remainder वो उपर आ जाएगा और नीचे के आ जाएगा 30 आ जाएगा I hope आप लोगों को यह भी समझ में आ गया होगा similar ऐसा ही question यह रहा है इसको भी हम क्या करते है solve करके देखते हैं तो देखो सबसे पहले तो इसको convert करते है mixed से improper 6, 8 जा 48 48 प्लस 5 करोगे तो कितना आएगा 53 डिवाइड बाइ 6 बीच में माइनस है तो माइनस आएगा 8 3 जा 24 24 और 3 कितना होगा 27 डिवाइड बाइ 8 बीच में प्लस है तो प्लस 4 टूजा sorry 12 टूजा 24 24 में जब 7 एड करोगे तो वो कितना हैगा 31 डिवाइड बाइ 12 I hope आप लोगों को यह चीज समझ में आगई होगी एक बार वापस से कनवर्ट करके मैं बता देता हूँ 6 को 8 से मल्टिप्लाई करोगे 48 होगा 48 में जब 5 एड करोगे तो 53 आएगा नीचे डिनोम्नेटर में 6 ऐसे कैसे आजाएगा बीच में माइनस है तो माइनस आए 8 3 जा कितना होगा 24 24 में जब 3 को 8 करोगे तो 27 आएगा डिनोम्नेटर में 8 ऐसे कैसे आजाएगा बीच में प्लस है तो यह प्लस आएगा 24 होगा 24 में जब 7 ऐड करोगे तो 31 आएगा नीचे 12 ऐसे कैसे आजाएगा फिर इन तीनों का हमें क्या लेना है LCM लेना है 6, 8 और 12 जब इसका LCM लोगे तो आप लोगों को मिलेगा 24 उसके बाद में क्या करना है इस 24 को हमें क्या करना है 6 से डिवाइड करना है कितने टाइम होगा 4 टाइम डिवाइड होगा उस 4 को क्या करना है इस 53 से multiply करना है तो पहले 50 को 4 time multiply करोगे तो वो कितना आएगा 200 आजाएगा फिर 3 को 4 time multiply करोगे तो 12 आएगा 200 और 12 को comment करदो 8 करदो तो कितना बन जाएगा 200 12 बन जाएगा बीच में minus है तो minus आजाएगा अब 24 को 8 से divide करोगे तो 3 time होगा और 3 को जब 27 से multiply करोगे तो वो कितना आएगा 81 आएगा आप लोग multiply करके अलग से देख लेना बीच में क्या है plus है तो प्लस आजाएगा इस 24 को 12 से divide करोगे 2 time होगा और 2 को जब 31 से multiply करोगे तो कितना आजाएगा 62 आजाएगा अब यहाँ देखो अकसर बच्चे जो गलती करते हो क्या है वो addition को priority देके addition पहले करते और इन दोनों को aid करने की कोशिश करते यह actual में कभी aid होंगे इनको आप लोग direct aid नहीं कर सकते क्योंकि यह actual में किसका है minus का 81 है तो इसका sign को भी हमें ध्यान रखना पड़ेगा तो अगर हमें addition पहले करना है तो हमें सबसे पहले क्या करना पड़ेगा इन दोनों को aid करना पड़ेगा क्योंकि यह और यह plus के हैं फिर जो भी result आएगा उसमें से 81 subtract करना पड़ेगा या आप लोग यह कर सकते हो पहले subtract कर लो जो भी result आएगा उसमें क्या कर दो 62 को add कर दो तो मैं एक काम कर रहा हूं पहले इन दोनों को add कर देता हूं तो इन दोनों को एक साथ लिख देता हूं और last में 81 को कर देता हूं shift और यहाँ पर 24 आजाएगा फिर देखो आगे इनको add करते हैं 2, 2 कितना हो जाएगा 4, 1 और 6 कितना हो जाएगा 7 और यह वाला 2SAK से चल रहा है minus 81 करना है divide by 24 अब इसमें साब subtract करते हैं तो देखो 4 में से 1 subtract करोगे तो 3 आएगा यहाँ पर कितना है 27 या फिर 7 मान लो इससे इधर से एक बोरो करोगे 17 हो गया 17 में से जब 8 minus करोगे तो कितना आएगा 9 आएगा वर यहाँ पर 2 में से एक उधर चल गया था तो 1 बचा 1 यहाँ आजाएगा divide by 24 I hope आप लोगों को यह चीज समझ में आ गई होगी अब क्या करना है इसको इससे divide करना है तो divide आप लोग यहाँ करके देख सकते हो देखो 24 की table बोलने स्टार्ट करो तो अंदाजे से देखो मैं आप लोगों को बताता हूं कि भाई 10 टाइम में कितना होता है 240 और हमें कि 8 2 मतलब 4 4 8 4 32 का 2 आ जाएगा केरी कितना आएगा 3 आएगा 8 2 जा 1603 190 मतलब 19 आ जाएगा तो 192 हमारा क्या आगया यह इससे छोटा ही है वह तो हम बोल सकते 8 टाइम में कितना होगा 192 सब्रेट करोगे तो 1 आएगा अब क्या करना है हमारे को जो इसको मिक्स में करना है तो यहां तो 8 आ जाएगा जितने टाइम डिवाइड हुआ है रिमेंडर ऊपर आ जाएगा और नीचे जिससे डिवाइड किया हो नीचे आ जाएगा आप लोगों को यह चीज समझ में आ गई हो कि एक बार और हम देख लेते हैं यहां तक हमने बिलकुछ सही किया है इसको क्रो 36, 36 प्लस 1 कितना होगा 37 डिवाइड बाइ 6 होगा बीच में माइनस है 55 जा 25 और 1 कितना हो जाएगा 26 डिवाइड बाइ 5 प्लस 33 जा 9 और 1 कितना हो जाएगा 10 तो 10 डिवाइड बाइ 3 I hope आप लोगों को यह भी समझ में आ गया होगा फिर आगे क्या करना है LCM लेना है जब आ आप लोग निकाल के देख लेना यही हमारा आंसर आएगा मतलब LCM फिर क्या करना है 30 को 6 से डिवाइड करना है 5 टाइम होगा इस 5 को क्या करना है 37 से मल्टिप्लाइ करना है तो इधर आप करके देख सकते हो 57 जा 35 का 5 आएगा केरी कितना आएगा 3 आएगा 53 जा 15 और 3 कितना हो जाएगा 18 तो कितना आएगा 185 बीच में माइनस है तो माइनस आजाएगा इस 30 को क्या करना है 5 से Divided करना है 6 time होगा 6 को 26 से Multiply करना है तो कितना आएगा 66 आएगा Carry कितना आएगा 3 आएगा और 6, 2 जा 12 आएगा 12 में 3 8 करोगे तो कितना आजाएगा 15 आजाएगा तो 8 करने पे कितना है 156 मतलब Multiply करने पे 156 आएगा बीच में MINE plus है तो plus आजाएगा फिर इस 30 के अंबर इस 3 से divide करोगे 10 time होगा 10 को 10 से multiply करोगे तो कितना आएगा 100 अब आप लोग पहले इसको subtract कर लो पहले हमने यहां क्या किया था इन दोनों को combine किया था आप लोग इसको subtract करके भी आगे कर सकते हो तो देखो पहले subtract कर लेते हैं कितना आएगा 185 में से minus करना 15 56 यहां से एक बोरो करेंगे 15 होगे 15 माइनस 6 करेंगे तो 9 आएगा यहां पर 7 बचा 7 माइनस 5 करेंगे 2 आएगा यही 29 आएगा और प्लस का 100 साथ में चली रहा है डिवाइड बाइ 30 जब इसको 8 करोगे तो कितना आएगा 129 डिवाइड बाइ 30 जब इसको डिवाइड करोगे तो 4 टाइम डिवाइड होगा 120 आजाएगा बचे का कितना 9 बचेगा वो उपर आजाएगा और नीचे 30 आजाएगा आप लोग चाहो तो इसको थोड़ा सा और करेंगा उसके बाद में आप लोगों को simplest form में लिखना है तो यहां क्या हो जाएगा four time divide होगा ten से बचे का कितना three और नीचे कितना आजाएगा ten तो यह क्या हो गया हमारा final result हो गया I hope आप लोगों को यह भी समझ में आ गया होगा एक last question है इसमें चार numbers को क्या कर चार fractions को एक साथ दे दिया तो चारों में क्या करना सेम procedure वही होगा बस चार में पहले तीनों को add कर लेंगे इन तीनों को और फिर जो भी result आएगा उसमें क्या करेंगे इसको सब्टेट कर देंगे तो देखो नीचे बन लगा के पहले convert कर लेते इसको यह तो 3 एपॉन वन ही रहेगा बीच में प्लस है तो प्लस आएगा 5 वन जा 5 और कितना हो गया 6 अपॉन 5 बीच में प्लस है तो प्लस आएगा यह ऐसे कैसे आ जाएगा 2 अपॉन 3 माइनस 7 अपॉन 15 भी ऐसे कैसे आ गया अब इन तीनों का LCM लेंगे 5, 3 और 15 का जब 1 का LCM लोगे तो कितना आएगा 15 आएगा अब लोग लेके देख लेना 15 को हम 1 से डिवाइड करेंगे तो कितने टाइम होगा 15 टाइम होगा 15 को 3 से क्या करेंगे multiply तो वो कितना होगा 45 बीच में plus है तो plus आएगा इस 15 को इस 5 से divide करोगे तो 3 time होगा 3 को जब 6 से multiply करोगे तो 18 आएगा बीच में plus है तो plus इस 15 को 3 से divide करोगे तो 5 time होगा और 5 को जब 2 से multiply करोगे तो 10 आएगा बीच में minus है तो minus इस 15 को इस 15 से divide करोगे तो 1 time होगा और 1 को 7 से multiply करोगे तो 7 होगा I hope आप लोगों को यह चीज समझ में आगई होगी अब पहले addition कर लेते हैं तो देखो 45 और 10 कितना हो जाएगा 55 और 55 में यह वाला 10 एड करोगे 65 65 में इसको हम break कर लेते हैं 5 प्लस 3 तो पहले 65 में 5 एड करेंगे तो कितना होगा 70 और 70 में जब हम क्या करेंगे 3 एड करेंगे तो कितना हैगा 73 माइनस 7 डिवाइड बाइ 15 तो देखो क्या बचा 73 में से 7 माइनस करेंगे 66 बचेगा नीचे डिवाइड में कितना बचेगा 15 बचेगा अब यह दोनों देखो उपर दीचे 3 से डिवाइड होगा तो यह 22 times हो गया, यह 5 times हो गया, उसके बाद में अब इसको mixed में convert कर सकते हो, तो देखो 4 times divide होगा, 20 हो गया, बचा कितना remainder 2, उसको उपर लिख देंगे और नीचे क्या आ जायागा, 5 आ जायागा, I hope आप लोगों को इस चीज अच्छे से समझ में आ गई होगी, इसको स्लाइट पर हम लग कुछ word problems को देखते हैं, अब हम कुछ word problems को solve करते हैं, इसके साथ फिर हमारा ये lecture खतम हो जाएगा, तो मैंने आप लोगों के लिए 3 word problems लखी है, 3 word problems को देखते हैं, कि किस तरीके से solve किया जाता है, तो word problems को solve करने का, जो सबसे best तरीका है, वो क्या है, क कि हमारे को क्या करना पड़ेगा सबसे पहले question को carefully read करना पड़ेगा एक बार carefully read कर लिया उसके बाद में question में क्या-क्या चीज़े given हैं मैं उनको अच्छे से एक बार लिख लो उसके बाद में उस चीज़ पर focus करो कि हमें find क्या करना है तो देखो हम यही procedure follow करते हैं देखो यहां सबसे पहले question को read करते हैं what should be added to 7 and 3 by 5 to get 18 अब इसका क्या मतलब है इसको मैं एक simple question में बता दूँ कि 5 हमारे पास एक number है इसमें ऐसा क्या aid करूँ कि मुझे 8 मिल जाए तो आप लोग सोच पा रहे होंगे इसमें क्या aid करने पेट मिलेगा 3 अब यही चीज fractions की form में given है देखो कि what should be added to 7 and 3 by 5 हैनि 7 and 3 by 5 में हमें क्या aid करना है जिससे कि हमें क्या मिल जाए result 18 मिल जाए I hope आप लोग यह चीज़ समझ पा रहे होंगे लेकिन अब यहाँ problem यह है यहाँ तो simple number था तो 5 plus 3 8 सोच पा रहे थे अब लेकिन यहाँ fractions है तो fractions को direct हम बता नहीं सकते कि वह इसको ऐसे यह aid करने पे यह आ जाएगा तो हमें इसको पूरा procedure follow करना पड़ेगा तो हमें number नहीं पता कि क्या aid करना है तो हम बोल देते हैं यहाँ solution लिखता हूँ में कि let the number which should be added जिसको हमें add करना है which should be added be x माल लो कि वह number कितना x x कोई भी number हो सकता है अभी हमें इसी की number को तो निकालना है अब according to question अकर हम चले question में क्या given है देखो according to question अकर हम चले उसने बोला है कि इस number में कुछ ऐसा number aid करो जो हमें बताना है कि result कितना आ जाए 18 आ जाए तो हमने वो number क्या किया है माल लिया कि x है according to question क्या बोलना चाहता है कि इस वाले number में कुछ aid करो वो number हमने क्या मान रहा है x जिससे कि result कितना मिल जाए 18 मिल जाए I hope आप लोगों को इस चीज समझ में आ गयो कि में एक बार वापस explain करता हूँ question यह बोल रहा है कि इसमें ऐसा क्या aid करूँ जिससे कि जो result आएगा sum आएगा उनका वो कितना आजाए 18 आजाए अब वो हमें नहीं पता तो हमने माल लिया कि हम इसमें क्या aid करेंग x तो 7 and 3 by 5 में अगर हम x aid करेंगे तो कितना मिलेगा 18 मिलेगा ऐसा question बोल रहा है हमारे को अब हमारे को तो x की value चाहिए क्योंकि हमारे को यह तो निकालना था कि क्या aid करना है तो देखो आप लोगों को यह basic rules पता होंगे 6 class में भी थोड़े बहुत सीखे होंगे जब इदर कोई number positive का होता है तो वो other side जाके किसका हो जाता है negative का हो जाता है ऐसे negative में कोई number है तो other side जाके क्या हो जाएगा positive हो जाएगा similarly इदर से इदर number जाएगा तो sign बदल जाएगा ऐसे multiply में कोई number है तो इधर आके divide में हो जाता है और divide में कोई number है तो इधर आके multiply में हो जाता है यह अभी के लिए आप लोग side में लिख सकते हो ऐसे cloud type का बना के हम लोग क्या करेंगे जब linear equation in two variable उस नाम से एक आप लोगों के chapter आएगा इस चेप्टर में इस concept को पूरा detail में समझेंगे और इसके ओपर बहुत सारे questions भी करेंगे अभी देखो यह number इसके आगे कुछ नहीं है और जिस नमबर के आगे कुछ नहीं होता उसको क्या समझा जाता है positive का यह positive number है other side जाके किसका हो जाएगा negative का और वहाँ पहले से क्या present है 18 प्रिजेंट है तो इधर तो केवल x बचेगा और plus का x बचेगा तो plus लिखने की जरुवत है नहीं 18 पहले से था इधर यह इधर plus का है तो उदर जाके क्या हो जाएगा minus का 7 and 3 by 5 I hope आप लोगों को चीज समझ में आ गई होगी हमने क्या किया यह positive number है positive क्यू है यह भी आप लोगों को पता होगा कि किसी भी number जैसे 7 है उसके आगे कुछ नहीं लिखा हो है तो इसको हम plus का 7 मा हो जाएगा minus का मतलब plus 7 upon 3 by 5 7 and 3 by 5 other side जाके क्या हो जाएगा minus 7 and 3 by 5 अब क्या करना है इसको सब्ट्रेक करना simply वह हमारा क्या हो जाएगा answer हो जाएगा तो देखो 1 इसके नीचे वल नगा लिया 18 के नीचे यह तो इससे कैसे चलेगा यह mixed है इसको इंप्रोपन में convert कर लो 35, 35 में 38 करेंगे तो 38 divided by 5 अब आगे क्या करना है दोनों का LCM लेना है तो 1 और 5 का LCM कितना आएगा 5 आएगा इस 5 को 1 से डिवाइड करोगे 5 टाइम होगा 5 को जब 18 से multiply करोगे तो 90 आएगा बीच में minus से तो minus आजाएगा इस 5 को 5 से divide करोगे 1 टाइम होगा 1 को 38 से multiply करोगे 38 आएगा अब इसमें से इसको सब्केक करना है तो इधर से एक बोरो करो 10 10 minus 8 होगा कितना 2 इधर 8 बच गया 8 में से 3 minus करेंगे तो कितना आएगा 5 आप लोगों को चीज समझ में आ गई होगी नीचे कितना 5 अब क्या करना है इसको वापस से mix में convert कर दो तो इसको इससे divide करो कि 10 time होगा बचेगा कितना 2 वो उपर आ जाएगा और नीचे क्या जाएगा 5 यानि कि जो number हमें 8 करना पड़ेगा वो कितना 10 and 2 by 5 तो यह हमारा final result हो गया I hope आप लोगों को चीज समझ में आ गई होगी next question भी ऐसा ही है बस इसमें सब्ट्रेक्ट करना है उस number को तो देखो क् what should be subtracted from 17 and 3 by 4 to get 11 and 2 by 3 अब देखो यहां पे क्या करना है इसमें से क्या सब्ट्रेक्ट करूं इसका मतलब यह ऐसा है जैसे समझो 10 में से क्या सब्ट्रेक्ट करूं कि मुझे 6 मिल जाए तो 10 में से एगर हम लोग 4 सब्ट्रेक्ट कर दे तो हमें क्या मिल जाएगा 6 मिल जाए कि इसमें से क्या सब्ट्रेक्ट करें त्यान से देखना from this बोला है मतलब इसमें से सब्ट्रेक्ट करना है तो इसका मतलब है 17 and 3 by 4 में से क्या सब्ट्रेक्ट करूं जिससे हमें result क्या मिल जाए 11 and 2 by 3 I hope यह चीज आप लोगों को अच्छे सा समझ में आ गई होगी कि इसका म अब हम लोग वही करते हैं माल लेते हैं कि इसको सब्ट्रेक्ट करना है तो क्या करेंगे हम यहापे solution में कि लेट दा नंबर विच्छुड भी सब्ट्रेक्टेड विच्छुड भी सब्ट्रेक्टेड बी एक्स माल लो नंबर क्या एक्स अब अगर हम according to question चले एक्स माइनस किया तो फॉमने क्या मिला यही तो बոल रहा है देखो कि वाट सुड पी सब्ट्रेक्टेड फॉम डी स्टेड एक्स माह करें लाने के लिए ने according to question हमने मान लिया कि x subtract करना है 17 and 3 by 4 minus x करोगे तो वो कितना होगा 11 and 2 by 3 आना चाहिए I hope यह चीज आप लोगों को समझ में आगई होगे अब इसको आगे solve कैसे करें हमें x की value चाहिए तो देखो इधर यह minus x है आप लोग एक काम कर सकते हो इसको ऐसा भी लिख सकते हो कि अगर हम 17 and 3 by 4 में से minus करेंगे x तो वो हमें result कितना मिलेगा 11 and 2 by 3 इसको मैं right side नहीं लिखे कि इधर लिख देता हूँ left hand side इससे कोई भी फरक नहीं पड़ेगा अब देखो हमें x की value चाहिए अभी इधर minus x है तो यह काम करते है x को हम इधर लिखाते है और इस वाले पार्ट को किदर ले जाते है उदर ले जाते है तो मैं देखो पहले minus का x है इस side आके क्या हो जाएगा minus x minus x का number इधर आके क्या हो जाएगा plus का number हो जाएगा I hope यह चीज़ आप लोग समझ पा रहे होंगे तो minus इधर आके plus हो गया तो देखो यह plus होगा plus x यह 11 and 2 by 3 ऐसे कैसे चल रहा था और इधर क्या है 17 and 3 by 4 बचा उनली फिर आगे solve करे देकिन हमें तो x चाहिए यह 11 and 2 by 3 इधर किसका है plus का क्योंकि इसके आगे कुछ नहीं तो यह other side जाके क्या हो जाएगा minus का तो इधर only क्या बचेगा x बचेगा इधर क्या हो गया पहले से present क्या था 17 and 3 by 4 और यह जो positive number था उदर जाके क्या हो गया minus हो जाएगा कितना 11 and 2 by 3 I hope यह चीज आप लोगों कोई समझ में आ गई होगी पहले minus x को उदर लेके गया और इस वाले part को उदर लेके गया अब यहां हमें subtract करना है तो पहले इसको convert कर लो इसको इससे multiply करोगे 68 होगा 68 में जब 3 add करोगे तो 71 होगा divide by 4 होगा नीचे minus है तो minus आ जाएगा यह 33 हुआ 33 plus 2 कितना होगा 35 divide by 3 अब क्या करना है दोनों का LCM लेना तो जब LCM लोगे तो वो निकल के आएगा हमारा 12 इस 12 में 4 से divide करोगे कितने time होगा 3 time divide होगा 3 को 71 से multiply करोगे तो कितना आएगा 2, 1, 3 बीच में minus है तो minus आ जाएगा इस 12 को 3 से divide करोगे तो 4 time होगा 4 को 35 से multiply करोगे तो आएगा 140 इस में से इसको subtract करो 3 minus 0 कितना होगा 3 होगा 21 में से minus करना है 14 तो जब आएगा कितना 7 आएगा और divide by 12 अब इसको वापस से divide कर सकते हो तो कितना होगा 6 time divide होगा 72 बचेगा कितना 1 बचेगा नीचे कितना आजाएगा 12 आजाएगा तो ये क्या होगया अमारा answer यानि कि अगर हम इस number में से ये subtract कर देंगे न तो हमारे को क्या मिलेगा ये वाला number मिल जाएगा अप लोग verify करके भी देख सकते हो इस वाले number को इसमें से subtract करके देखो आप लोगों को देखना final result क्या मिलेगा 11 and 2 by 3 मिलेगा I hope ये भी आप लोगों को समझ में आ गया होगा एक last question हो रहे है देखो पहले question को read कर लेते फिर मैं explain करते हूँ रोहित 8 4 upon 7 part of an apple and his sister read to add the remaining part of it दो भेन भाई है आपस में लड़ रहे है कि कौन ज़्यादा खाएगा कौन कम खाएगा उसमें से क्या होता है रोहित क्या करता है एक apple है ठीक है एक apple ठीक है इस type का कोई apple है तो apple का क्या करता है रोहित टोटल 7 parts कर दी है 7 में से 4 parts किसको मिल गए रोहित को मिल गए यानि रोहित ने क्या कर लिए 7 parts में से ऐसे हमने slice कर ले थे न इसकी देखो आप लोग ने देखी होगी इस type की जो slice बनती है इस type की ऐसी तो आसी टोटल 7 slice की हमने उसमें से 4 slice किसको दे दी है हमने रोहित को ठीक है 4 slice किसको मिल गई है रोहित को मिल गई है और remaining जो भी बच्ची होगी 3 slice वो किसको मिलेगी उसकी sister रीतू को मिलेगी तो रोहित 4 upon 7 part को खाता है और बाकी के remaining part को को खाता है उसकी sister Ritu खाती है Who ate more and by how much अब हमें question ये पूछा है कि एक तो किसने सब जादा खाया तो देखो आप लोग देखते ही बता पा रहे होंगे कि अगर हमने 7 पार्ट किये उसमें से 4 पार्ट किसने खाया है रोईत ने खाया बाकी के 3 पार्ट किसने खाया है Ritu ने खाया तो रोईत ने क्या खाया है जादा पार्ट का तो रोईत का जादा आएगा लेकिन हमें फिर ये भी पूछा है कि कितना खाया कितना जादा खाया हम बोल सकते हैं एक पार्ट क्या खाया है उसने ज्यादा खाय तो तरीका यह आप लोग इस तरीके से हो सकते हो लेकिन प्रोपर तरीके से कैसे करेंगे तो वो देखो सबसे पहले हम लोग लिख लेते हैं जो भी चीजे हमारे को गिवन है पार्ट ओफ एपल इटन बाई रोईट ने कितना पाट खाया फोझए फोट उपन- सेवन यह घाया था अब है कर दिमेंइं पांट ऑफ जो एपल ऐसका रिमेंइंग पास कितना बच गया पूरा ऐपल वन मान लो हूस वन में से फोटो अपन-सेवन पार्ट किस ने खा लिया है टो जब आप लोग हीसको सब्ट्रेक्21 3 आएमाइन अप अब यह पार्ट जो बचा है वही किस ने खाया है रीतु ने खाया है तो हम बोल सकते हैं पार्ट ओफ एपल इटन भाई रीतु वह भी कितना है थ्री अपॉन सेवन है दोनों का मतलब सहीं ही तो है कि रोईतने जो खाया इसके बाद में जो बच गया वही तो बचावा पार् आगे होगी अब हमें बताना किस ने जादा खाया तो देखो यहां इन दोनों को कंपेर करो एक है फोर अपॉन सेवन और एक है थ्री अपॉन सेवन हमने कंपेरिजन अफ्रेक्शन अल्री कवर कर लिया आप लोगों ने वह लेक्चर भी नहीं देखा तो वह भी जाके खा भी है तो फोर 英गे ग्रेंगे कि four upon seven वाला पार्ड के जैएगा ग्रेंगे कि four upon seven greater three upon sevenhen four upon seven seven वह किसने खाया था ने खाया हुम क्या बोलेंगे रोहित written 8 10 i hope to समझ में कि नहीं ज्यादा खाया कितना ज्यादा कई तो दोनों डिफरेंस निकाल था दो उतना झावाब का लिए सभी ने फाफिक था तो blame कंतना ज्यादा ज्यादा उपर 4-3 आएगा माइनस करोगे तो 1-7 यानि 1-7 पार्ट ज्यादा खाया किसने रो इतने किसके कंपेडिजन में रितु के कंपेडिजन में आप लोगों को यह भी समझ में आगया होगा इन तीनों को अच्छे से नोट कर लिजिए वीडियो को पोज करकर इससे के साथ आजका लेक्टे आधा ख़तम होता है नेक्ष्ट लेक्टे के अंदर हम लोग सेक्शन का में अगर को कोई प्रोब्लम होती है कोई समझ में नहीं आ रहा है तो वीडियो को like, share और comment जरूर किजिए Thank you